आज बात करने वाले हैं OLA S1 Pro की, जो Move OS 2.0 based होने वाला है और ओला ने अपडेट दे दिया है, जिसमें बहुत सारे features, customisation एंड थोड़े बहुत बग्स भी मिलने वाले हैं, जिसकी डिटेल से आज बात करने वाले हैं। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना। सबसे पहले बात करें, जब OLA S1 Pro की डिलीवरी मिली थी लोगों को तो बहुत सारे सॉफ्टवेयर features इनमें से मिसिंग थे, जिनको पूरा करने के लिए ओला ने Move OS 2.0 को update दे दिया है और काफ़ी सारे features जिनका वादा किया गया था लेकिन वो पूरे नहीं हो पाए थे, उनको अब पूरा कर दिया गया है। और ये भी कहा जा रहा है कि आगे आपको दो तीन अपडेट्स यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। सबसे पहले फीचर की यहाँ पर बात करें तो इको मोड को यहाँ पर इंप्लीमेंट किया गया है। प्रोमिस के हिसाब से स्कूटर रेंज 181 किलोमीटर रखी गई थी, लेकिन वो पूरी नहीं हो पाई थी। लेकिन अब इको मोड में अगर फुल चार्ज हो तो अराउंड 170 किलोमीटर तक ये स्कूटर जा सकता है। अगर आपका स्कूटर नॉर्मल मोड में है तो एक्सेलरेशन कम रहेगी और मैक्सिमम स्पीड 45 किलोमीटर पर हावर होगी, लेकिन इको मोड में आपको रेंज ज़्यादा देखने को मिलेगी। अब इससे ज़्यादा दूर और थ्रिल नहीं कर सकते। स्कूटी स्टार्ट करोगे तो नॉर्मल मोड में ही रहेगी, लेकिन मोड बटन को लॉन्ग प्रेस करने से आप इको मोड इनेबल कर पाओगे। एक बड़ी प्रॉब्लम जो स्कूटर में यहाँ पर देखने को मिलती है वो है अनलॉकिंग सिस्टम, मतलब कि अगर आप पिन डालोगे तो कोई भी इसे देख लेगा और वो आपकी स्कूटरी को अनलॉक करके आराम से ले जाएगा, जिसका सॉल्यूशन रिमोट अनलॉकिंग सिस्टम से निकाला गया है, जो कंपेनियन ऐप में आपको मिलता है, जो आईओएस और एंड्रॉइड दोनों के लिए अवेलेबल है। अगर आपकी स्कूटी में Move OS 2.0 का update आ गया है तो वो ऐप अपने आप को डिटेक्ट कर लेगा और इसे अपने आप को स्कूटी से आराम से फोन अनलॉक कर लेगा और ट्रंक भी ओपन या क्लोज कर सकते हो। यहाँ तक कि फोन में ही आप अपनी स्कूटी में कितनी चार्जिंग है इसका पता लगा सकते हो और चार्जिंग होने का टाइम और चार्ज होने के बाद कितनी दूर तक ये ट्रेवल कर सकते हो, इन सब बातों का आप पता लगा सकते हो। लेकिन यहाँ भी ऐप में अगर फिंगरप्रिंट और फेस अनलॉक सिस्टम होता तो बहुत अच्छा होता, क्योंकि चोरी होने का डर यहाँ भी बना रहता है, जो क्या पता आगे आने वाले अपडेट्स में आपको देखने को मिले। अब डिवाइस स्कूटर से कनेक्ट तो हो गया, लेकिन कनेक्ट कैसे होगा? तो वह ब्लूटूथ। तो हर बार आपको ब्लूटूथ ऑन करना होगा अपने फ़ोन का, और स्कूटर में तो ऑन होगा ही, जिसके बाद आपको पेयरिंग करनी पड़ेगी और अपने स्कूटर को आप पूरी कंट्रोल कर सकते हो। अब गाने बजाने की तो बात हुई ही थी, लेकिन वो पूरी नहीं हो पाई, जो अब आपको अपडेट से दे दिया गया है, जिसमें आपको टू स्टीरियो स्पीकर्स मिलते हैं। मतलब अब आप स्कूटर में आराम से गाने बजा सकते हो, जिसमें ऑडियो क्वालिटी बहुत अच्छी मिल रही है, जो एक ब्लूटूथ स्पीकर जैसा साउंड कर रहा है। लेकिन अब आप नाइट में कहीं भी जाकर बाहर अपने गाने बजा सकते हो और पार्टी कर सकते हो। लेकिन मुझे ये कुछ फीचर कमाल का नहीं लगा, क्योंकि अब आप गली में गाने बजाकर फुल वॉल्यूम पर बाहर जाओगे तो एकदम बकवास लगोगे। अपडेट से आप टच स्क्रीन का यूज कर सकते हो और कॉल वगैरह उठाने या काटने के लिए राइट साइड वाले बटन्स को यूज कर सकते हो। द बेस्ट फीचर मुझे यहाँ पर जो लगा वो है क्रूज कंट्रोल का, जो ऐसा फीचर होता है जो बटन से आप अपने स्कूटर का एक्सेलरेशन स्पीड फिक्स कर सकते हो, जिसे एक्सेलरेटर से हाथ हटाने पर भी आपकी स्पीड फिक्स ही रहेगी जो आपने रखी थी। यहाँ पर आपको 20 से 80 किलोमीटर की स्पीड पर वर्क करता हुआ ये दिखाई देगा। एंड मोस्ट इंटरेस्टिंग फीचर ये होने वाला है, जिसको लॉन्ग डिस्टेंस कवर करने के लिए यूज किया जाता है। अब नेक्स्ट फीचर की अगर बात करें तो वो है मैप एंड नेविगेशन, जो फ्यूचरिस्टिक सा लगता है और आपको यहाँ पर मैं बता दूँ प्रॉपर नेविगेशन सिस्टम इसमें आपको मिलता है। यहाँ ऐप लोकेशन डाल सकते हो, तो छोटा रास्ता, ट्रैफिक कितना है रोड पर और सब कुछ बताएगा। इसमें इंडिया का मैप इंस्टॉल किया गया है, स्कूटर में जीपीएस इंप्लीमेंट किया गया है जो सैटेलाइट से कनेक्ट है, जिससे एग्जैक्ट लोकेशन का पता किया जा सकता है। और ई सिम का यूज करके यहाँ पर रियल टाइम डेटा कलेक्ट करके लाइव ट्रैफिक कंडीशन आपको दिखाया जाता है। इसमें आप कोई भी लोकेशन डालकर आसानी से ट्रैवल कर सकते हो एंड मैप आपको प्रॉपर जो डेस्टिनेशन पर उस पर ले जा सकता है। यहाँ आपको बग्स कैलिब्रेशन में देखने को मिल रहा है जो कभी कभार रुकने पर चलता रहता है और कभी सर्च फॉर जीपीएस आने लगता है। और पूरी डेस्टिनेशन जीपीएस से आप ट्रैवल नहीं कर सकते क्योंकि नेविगेशन कभी भी डिस्कनेक्ट यहाँ पर हो जाता है। अब क्या पता बीटा वर्जन में ही ये आपको देखने को मिल रहा है और स्टेबल अपडेट से क्या पता ये बिल्कुल ख़त्म हो जाए। इंडियन मैप से नेटवर्क यूज किया जा रहा है और ये अभी आपसे जीपीएस का कोई चार्ज नहीं ले रहा। गूगल मैप से थोड़ा कम रिलायबल लगता है और गूगल मैप प्रॉपर डेस्टिनेशन तक आपको पहुंचाता है। Move OS 2.0 बहुत सारे बग्स जो OLA S1 Pro में आ रहे थे उन सभी को फिक्स कर दिया गया है। टच स्क्रीन रिस्पॉन्स रेट यहाँ पर आपको अब बहुत अच्छा देखने को मिल रहा है, जो पहले थोड़ा लैग करता था। सेकंड, बैटरी ड्रेन जो कभी कभार किसी स्कूटर में एकदम से हो जाती थी। सॉफ्टवेयर यहाँ पर इशू फिक्स करके हीटिंग रिडक्शन किया गया है, जिससे बैटरी ड्रेन जल्दी नहीं होगी, जो अब एक्यूरेट परसेंटेज एंड गलत रेंज नहीं दिखाता, जो फिक्स की गई है। अब बताया जा रहा है कि आने वाले अपडेट से हॉलीडे मोड यहाँ पर दिया जाएगा, मतलब कि अगर आप स्कूटर घर पे छोड़कर कहीं चले जाते हो तो बैटरी ड्रेन बहुत कम होगा और स्कूटर अपने आप को ऐसे एडजस्ट कर लेगा कि बैटरी यूसेज बहुत कम हो, features के लिए यूज किया ही ना जाए, जिससे बैटरी पर नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं होगा। और शायद आगे आपको ओला वॉइस असिस्टेंट यहाँ पर देखने को मिले, जिसे वॉइस कंट्रोल से आप स्कूटर को चार्ज कर पाओगे। अब तुम बोलोगे हमारे पास भी OLA S1 Pro है, हमें तो कुछ ऐसा अपडेट नहीं मिला। तो अभी आपको इसमें बीटा वर्जन देखने को मिल रहा है जो अभी सिलेक्टेड ऑडियंस को ही दिया गया है, जिससे बीटा में कोई प्रॉब्लम होगी तो स्टेबल अपडेट तक वो ठीक कर दी जाएगी और आपको बेस्ट एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा। अब लास्ट में बात करें अपडेट सबको कब और कैसे मिलेगा, तो सबको ओटीए अपडेट नहीं मिलेगा, ये सिर्फ मार्च मंथ के बाद से डिस्पैच स्कूटर को ही मिलेगा। पुराने स्कूटर में व्हीकल कंट्रोल यूनिट आपको रिप्लेस किया जाएगा, जिसके बाद आपको ये अपडेट देखने को मिलेगा जो कंपनी में कर रही है और ये अभी करने में लगी हुई है। लेकिन नए स्कूटर में वीसीयू आपको कंपनी फिटेड देखने को मिल रहा है, जो आपको OTA update move OS 2.0 beta version easily provide कर रहा है। अब स्टेबल अपडेट आपको अराउंड जुलाई तक देखने को मिल सकता है। अब ये कुछ खास features एंड customisation और बग्स मिल रहे थे जिनको फिक्स किया गया है। अब आपको move OS 2.0 कैसा लगा तो हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताएं।
आपके सामने एक बड़ा सा रेड बटन है।
हाँ है, है। आ, दबा दिया। आगे बोलो।